चेतावनी, कुआं ठंडा जल पीने के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई मंदमती कुएं में डूबकर आत्महत्या कर ले तो इसमें कुआं बनाने वाले का क्या दोष। हमारे द्वारा दिखाए जाने वाले सभी मंत्र, तंत्र, प्रयोग केवल लोक कल्याण के लिए हैं। यदि कोई दुष्ट बुद्धि हमारे द्वारा बताए गए उपयोगों का प्रयोग किसी का अनिष्ट करने के लिए करेगा तो इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। सावधान, यदि इन मंत्रों से आपका कोई नुकसान हुआ तो उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए प्रयोग करने से पहले किसी ज्ञानी, महात्मा या किसी जानकार से सलाह जरूर लें।
ॐ नमः शिवाय। आज 25 तारीख और दूसरा महीना 2017। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज जो है महाशिवरात्रि का पर्व है और कहते हैं कि देवों के देव महादेव ही ऐसे एकमात्र ऐसे देव हैं जो कि अपने भक्तों को पहले आशीर्वाद देते हैं और उसके बाद वो सोचते हैं कि मैंने क्या आशीर्वाद दिया। इसलिए भोले बाबा को प्रसन्न करना बहुत आसान है और भोले बाबा बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। मात्र एक बेल पत्र चढ़ाने से ही भोले बाबा प्रसन्न हो जाते हैं। और यदि प्रतिदिन सुबह 11 बजे से पहले शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाया जाए तो भोले बाबा बहुत प्रसन्न होते हैं। और एक बात जो ध्यान देने वाली है वो ये है कि शिवलिंग पे जब आप जल चढ़ाते हैं तो वो जो आपका पात्र है, जो बर्तन है, वो तांबे का ना हो, नहीं तो वो जहर का काम करेगा। आपका जो आपका जो बर्तन है वो स्टील का या फिर किसी और चीज़ का होना चाहिए बजाय तांबे के होने का। तो आप ज़रूर भोले बाबा को प्रसन्न करिए, क्योंकि भोले बाबा मन वांछित फल देते हैं। और और क्योंकि आज महाशिवरात्रि है और आपने अक्सर ऐसा सुना होगा कि जो भी कर्मकांड या फिर तंत्र मंत्र विद्या होती है वो होली, दिवाली, शिवरात्रि, दशहरा इत्यादि में ज़्यादा वो लाभकारी होती है या उसके रिजल्ट ज़्यादा होते हैं। और इसका सीधा सा तात्पर्य होता है वाइब्रेशन से, क्योंकि उस दिन सभी के वाइब्रेशन बहुत पॉजिटिव होते हैं, सभी भगवान की पूजा में लगे होते हैं और उनका जो मन होता है वो शांत होता है।
और अगर आप चाहते हैं कि कोई आपके वशीभूत हो जाए या आपसे प्रसन्न हो जाए, आपसे प्रेम प्रसंग में आ जाए, तो आप अगर मंत्र उच्चारण नहीं करना चाहते तो बिना मंत्र उच्चारण के भी ये संभव होता है। परंतु इसमें आपको उस व्यक्ति का मंत्र संख्या के बराबर नाम लेना होगा, क्योंकि मंत्र भी उसी चीज़ पे काम करते हैं जिस अवधि में आप किसी का नाम लेते हैं तो वहाँ पर वाइब्रेशन जो कि प्रकंपन होते हैं वो पैदा होते हैं। और अगर उसको उतनी ही बार जाप किया जाए या लिया जाए जितनी बार मंत्र जाप होता है तो सेम इफ़ेक्ट पड़ता है। उदाहरण के तौर पे अगर आप किसी भी रत्न की अंगूठी पहनते हैं, स्टोन, तो अंगूठी का जो असर होता है वही असर अगर आप उस रंग का कपड़ा भी अपनी जेब में रखते हैं तो आपको सेम इफ़ेक्ट मिलेगा। तो उसी प्रकार से आपको कोई मंत्र नहीं आता, मैं चलिए मान लेते हैं आपको कोई मंत्र नहीं आता और किसी को वशीभूत करना है, तो आप सिर्फ मंत्र संख्या जितनी बार उच्चारण की जाती है, कोई भी मंत्र ले लीजिए जो कि आपको लगता है कि बहुत इफ़ेक्टिव है, या आप किसी से पूछ लीजिए किसी का काम हुआ हो तो उसको पूछिए कि कितनी बार मंत्र जाप हुए थे, उतनी बार आप जाप करिए, उसका नाम लीजिए, हंड्रेड परसेंट काम होता है। ज़्यादातर काम इसलिए नहीं होता क्योंकि हमारे मन में हम अपने फ़ायदे के लिए देखते हैं, जहाँ पर अपना फ़ायदा शुरू होता है वहाँ पर फिर नकारात्मक भावना शुरू होती है। इसलिए ऐसे काम करिए जिसमें जन का कल्याण हो, लोगों की भलाई हो। अगर आपके vashikaran से किसी का भला होता है तो आप ज़रूर vashikaran करिए और आपका vashikaran जो है वो अस्सी प्रतिशत बजाय दूसरों के जल्दी संभव हो जाएगा। और और एक ज़रूरी सूचना, जो हमारा व्हाट्सएप का ग्रुप है वो टोटली उसमें लिमिट क्रॉस हो चुकी है, तो आप मुझे बार-बार एक मैसेज ना करें क्योंकि मेरे पास अभी करीब 300 या 400 लोगों के मैसेज आते हैं कि हमें व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करिए। तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि हमारा व्हाट्सएप ग्रुप जो है वो भर चुका है, उसमें अभी जगह नहीं है। तो आप मुझे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, मैं आपका नंबर सेव रखूँगा, यदि कोई उसमें से कम होगा तो उसमें आपको ऐड कर लिया जाएगा। और हमेशा याद रखिए, जो आपकी ज़िंदगी में आपके लिए बना है आपको उस पर vashikaran करने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप आपके साथ जुड़ जाएगा या प्रकृति या फिर भगवान उसको आप तक पहुंचा देगा। ज़रिया कोई भी हो सकता है, लेकिन आखिरकार वो आपसे मिल जाएगा। vashikaran का प्रयोग वहीं होता है जहाँ पर कुछ ऐसे काम करने हों जो कि अपने मन के वांछित हों, यानी कि अपनी मनमानी जहाँ पर आ जाती है वहाँ पर ऐसे शब्दों का प्रयोग होता है। क्योंकि प्यार में इतनी शक्ति होती है कि वो दुनिया का हर काम करने के लिए काफ़ी होता है। उल्टे सीधे काम करने के लिए तंत्र मंत्र की सहायता की ज़रूरत होती है।
और आज के समय में तो हर तीसरा व्यक्ति तंत्र मंत्र की सहायता लेता है और बजाय दूसरों के करवाने से खुद करता है। तो खुद करने से आप थोड़ा अपने आप को बचाइए, क्योंकि इनका प्रभाव जितना अच्छा है उतना उल्टा भी हो जाता है। और जितना हो सके किसी की परामर्श के बिना ये काम कभी भी ना करें, इनमें ना पड़ें, क्योंकि ये जाल की तरह होता है। अगर एक बार आप इनमें पड़ गए तो आप अंदर ही अंदर जाएंगे, बाहर निकलना बहुत मुश्किल होता है। और एक छोटा सा उपाय बता देता हूँ मैं आपको, जिस किसी को भी वशीभूत करना हो, एक इलायची लीजिए, अपने सर के ऊपर से सात बार घुमाइए और यदि हो सके तो सवा लाख बार उस व्यक्ति का नाम ले लीजिए, या फिर आप ओम क्लीम कामदेवाय व्यक्ति का नाम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा ये मंत्र जाप करके उस इलायची को चलते हुए पानी में छोड़ सकते हैं और आपका जो vashikaran है ये स्वतः ही हो जाएगा। लेकिन मैं आपको ये कहूँगा कि सब कुछ आप उस आदि शक्ति, उस परमपिता परमात्मा पे छोड़ दें, वो आपके सारे दुख दर्द सब कुछ आपसे, मतलब आपके जीवन से हटा देगा। वजह सिर्फ एक है कि आपको उन पे पूरा विश्वास करना होगा। याद रखिए, एक कदम आप बढ़ाएंगे तो सौ कदम वो बढ़ाएगा। और बस मैं आपसे यही चाहता हूँ कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। कमेंट सेक्शन में अगर आप कुछ पूछना या बताना चाहते हैं तो ज़रूर बताइएगा और, और जुड़े रहिएगा durlabh samgri के साथ। मैं आपके लिए बना के लाऊंगा ऐसे ही अति दुर्लभ वीडियोस। आप बस चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट सेक्शन में अपनी प्रॉब्लम्स बताइए। और अगर मैं आपके फ़ोन का जवाब नहीं दे पा रहा या मेरा फ़ोन स्विच ऑफ आ रहा है, इसका मतलब है कि मैं, मैं किसी की सहायता में व्यस्त हूँ, तो आपको थोड़ा सब्र करना होगा। ऐसे भी लोग हैं जो छः छः सात सात दिन तक मेरे एक मैसेज का रिप्लाई का वेट करते हैं, तो कृपया आप भी वेट करिए। मैं फ्री हुआ तो आपको ज़रूर मैसेज करूँगा। और जिन लोगों को मेरी आवाज़ पसंद आती है उनके लिए मैं कहना चाहूँगा कि बहुत बहुत आपका धन्यवाद और इसी तरह से आप जुड़े रहिएगा मेरे चैनल के साथ। और अंत में सिर्फ इतना कहूँगा कि भोले बाबा का ध्यान करिए, सब मंगल होगा, आपके जीवन में कोई भी दुख नहीं आएगा। अपनी जो जीवन की नैया है वो भोले बाबा को दे दीजिए और वो आपको इस भवसागर से पार करेंगे। ओम नमः शिवाय।